तो नमस्का दोस्तो आज की जो मैं वीडियो में लेकर गया हूँ आज हमारा जो टॉपिक होने वाला है आज हम जो बात करने वाले हैं वो बॉर्णियो सिमेटिक के अंदर हम लोग आई सी जो हम लोग आज सीखने वाले हैं आई सी डाटा सीट आई सी डाटा सीट के बारे में हम लोग जानने वाले हैं सबसे पहली बात क्या है मैं आपको बता देना चाहता हूँ यह आई सी डाटा सीट हाई क्या चीज़ आज जो टॉपिक आप लोग दोस्तों सीखने वाले हैं यह क्या चीज है किसी के बारे में सीखने वाले हैं अगर इसके बारे में थोड़ा तो समझ लेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और आप हमारा जो समझाने का माइने जो मत्तलब है उस चीज़ को भी आप समझ सकते हैं तो नमस्ता दोस्तों मेरा नाम राग्वेंट और मेटेक इस्टुट कानपू से बात कर रहा हूं जहां पर आपको मोबाइल फून है लैप्टॉप है ऐसा यहां पर हम जितने भी सारे बच्चे जो भी स्टुट्ट सीखने आते हैं तो बेसिक लेवल से अध्वांस लेवल तक ही कंप्लिट ट्रेनिंग देते हैं अचाहिए वीडियो जो हम आपको बना करके देते हैं तो यह सारे फीरी डेमो वीडियो होते हैं यह सीखने के ट्रेनिंग के ही टुटेरियल होते हैं यह वही ट्रेनिंग का पार्ट है जो आप क्लास में सीखने के आपको समझ में आता है अच्छे से सीख सकते हो आपको महसूस होता है कि आपने और भी बहुत सारी वीडियो देखी है लेकिन इस वीडियो के माद्यम से भी आपको कुछ सीखनों को मिला है तो आप बिल्कुल ट्रेनिंग शूट को जोइन कर सकते हैं इसी तरीके से हमारे एक उससे मॉबायल फोन में लोक्टोड़ा काफी हुए काफी नहीं हुए और उन्हेंने बहुत सारी चीज्ज़ उनको सीखनों को मिलीए तो उन्होंने अपना फिलाल अपने स्च्टूर्ट को जोइन किया हुए है कर दो बूपर बिजनेस चलना है अपना मॉबायल फोन पूर्ण होता है अच्छी तरीके से लगाता चलाते रहना है तो दोस्त आपकी अच्छी ट्रेनिंग का होना बहुत ज़रूरी है चलो चलते हैं अपने टॉपिक को उपर और टॉपिक सीखते हैं कि सारे ऑच्छी जो जोड़ने के लिए काम बातों हमारे जोड़ने के लिए को जोडने के लिए या track को यूज करते हैं लेकिन IC ही हमारे mobile phone को fully तरीके से control करती है क्या काम करती है control करती है जैसे एक jumble सी बात मैं कहता हूँ अगर मेरे पाथ 3.7 volt है तो 3.7 volt को अगर मैं 24 volt में convert करना चाहता हूँ तो इस converter का रूप में converter हो जाएगा लेकिन दोस्तों बहुत बड़ा circuit हो जाएगा तो इसकी लिए क्या company का काम करती है वीच में छोटा सा IC का इस्तेमाल करती है उस IC के माध्यम से इस circuit को ऐसा circuit त्यार करती है कि उसके माध्यम से आपके mobile phone में लाइट की problem हल हो जाती है कि आप जितना चाहोगो उतना brightness बड़ेगा जितना चाहोगो तो उतना कम हो जाएगा जितनी देर चाहोगो उतने देर light जलेगा अपने मन से बंद हो जाएगा इस तरीके तो जितने भी सारे circuits होते हैं वो सारे circuits की जो information होती है वो इस IC data sheet के अंदर दिया हुआ है हमारे mobile phone को चलाने के लिए जैसे दोस्तों हमारा mobile phone जो आता है वो पूरा chip बेस आता है जैसे इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बनाया था SOC SOC का मतलब होता है system of chip कि हमारे phone को चलाने के लिए Qualicam, MediaTek, SPD, Exynos इस तरीके से chip की आवस्चेक्ता होते हैं लेकिन ये chip दोस्तों ये पूरे mobile phone के plate को डिजाल करते हैं पूरा board चलाता है पूरा board चलता है लेकिन अगर बात आती है कि हमारे mobile phone के अंदर Qualicam, MediaTek ये जो प्रोसेसर आते हैं ये प्रोसेसर ही थोड़े न चलते हैं उस प्रोसेसर को चलने के लिए और भी बहुत सारे circuit की ज़गरत परते हैं जिसमें से कुछ amplifier होते हैं, कुछ fitration होते हैं, कुछ converter होते हैं कुछ supply को आँगे कम ज़दा करके देने का काम करते हैं, कुछ regulator होते हैं, ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे circuit को यूच लिए जाता है उन्हें छोटे-छोटे circuit के बारे में ही IC data sheet के अंदर information data sheet के अंदर information दी गई है जैसे एक जमपल सी बात मैं कहता हूँ, अगर आप में mobile phone है, और आप अपने mobile phone में अगर गाने बजाना चाहते हो तो गाना बजाने के लिए जाज़ी बात है कि CPU कमांड देगा, कितना गाना बज़ेगा, क्या बज़ेगा, यह सब कुछ CPU तरह करेगा लेकिन दोस्त आवाज जो निकलेगी, यह कम निकलेगी, ज्यादा निकलेगी, कितनी तेज निकलेगी, amplify होगी कि नहीं होगी, उसके लिए तो छोटा सा amplify लगा जाए अगर उसी amplifier को हम लोग बोलते है ringer IC या audio IC नाम से कह सकते हैं यदि आपके mobile phone बैटरी चार्ज हो रही है, तो बैटरी चार्ज होने के लिए charging IC जरूवत है, पावर आइसी जरूवत है, लेकिन दोस्तों उसको protection के लिए चोट जिस आइसी जैसे OVP, over voltage protection, उसकी भी जरूवत है, जिससे charging IC प्रोटक्टर बनी रहे है, उसके बाद, आपक ग्राफिक को voltage जाने के लिए, ग्राफिक IC अगर लगी होती है, तो ग्राफिक IC यूज होती है, उसी तरीके से आपके mobile phone बहुत सारे चोटे चोटे और भी circuits होते हैं, उन सारे circuit के खराब होने से भी particular एक problem आती है, जिससे हमारा mobile phone खराब हो जाता है, और हमारा mobile phone खराब हो ज से display light के problem है, वो उसमें display light नहीं जली, लेकिन display light के अंदर जो IC लगी है, वो IC और भी दस्यों mobile phone में उसी तरीके से लगी है, तो आप ये बास समझ लीजिए कि दस्यों mobile phone में उसी लगी है, तो उस IC के अंदर का configuration, उस IC के अंदर का circuit, उस IC का काम करने का तरीका, उस IC का principle, जि ये सारी बाते जो हैं, वो IC data seat के अंदर दिया हुआ है, तो ये दोस्तों मेरा आपको समझाने का purpose था, कि आप IC data seat का क्यों use करेंगे, और इसके माध्यम से क्या चीज समझने को मिलेगी, दोस्तों अगर आप IC data seat को सिब चार दिन बैठ करके, सारी IC के बारे में एक बास समझ लीजिए, सारी IC को एक बार अपने कॉंपी में design करिए, उनको बनाईए, मैं guarantee के साथ मैं कहता हूँ, आपको mobile phone के अंदर जितने सारे छोटे-छोटे circuit हैं, उनको अगर repair करना ना आ जा, तो मेरा नाम बदल दिना, इतनी बड़ी बात में challenge के साथ में तेता हूँ, क्योंकि म mobile phone repairing करने के लिए, कोई भी काम करने के लिए, हमारा concept clear होना बहुत जरूरी है, तो चलो दोस्तों हम लोग चलते हैं, अपने topic उपर आँगे समझते हैं, क्या चीज है, तो हम लोग अपने पहले screen पर आ जाते हैं, इस screen पर दोस्तों सबसे पहली बात हम लोग बात करेंगे, यह आपर IC data sheet को option आता है, आप IC data sheet में click करेंगे, उससे पहले अगर आप देखेंगे, तो मैंने कल पहले की वीडियो में मैंने आपको दोस्तों यह बताया था, system of chip के अंदर, qualica, mediatek, exonox, spd का भी फिलाल नहीं आ जाएगा, तो उसके बारे भी मैं वीडियो आपको बना करके दूँगा, जैसे मली आपके पास कोई mobile phone है, उस mobile phone देखें क्या करिया हुआ, IC, audio IC, battery charger, IC, IC charger, IC, CMOS, computer, coupler, duplexer, FM, radio, front, GPS, RF amplifier, LED driver, IC, motor driver, IC, NFC, OVP, power amplifier, power management, regulator, RF, sensor, touch, इन सब को कलाने के लिए छोटे-छोटे बहुत सारे circuit हमारे दिये होते हैं, अच्छा, इन सारे circuit के बारे में इसके अंदर दिया हुआ है, जैसे ज्यादा तर mostly हमारे बारे जितने भी सारे students होते हैं, सारे students को एक light की समयस्या बहुत आती है, और वो light की समयस्या है, जिसके क अच्छम से कितना helpful मिलेगा, और आपको थोड़ा बहुत knowledge है, और देखेंगे तो आपको और पूरा भरपूर knowledge हो जाएगा, सबसे पहली बात इसमें देखो लेगा, IC LED ड्राइवर, लिखा है, तो जैसे आप IC LED पर क्लिक करेंगे, तो देखें दोस्तों, यहाँ पर इतनी तरीके कए IC हैं, यह सारी जो IC हैं, अलक अलक तरीके की IC हैं, जो आपके mobile फोन में से लगी है, और भी 10 mobile फोन में यह IC लगी है, तो दस्यों mobile फोन का IC का जो configuration है, IC का जो circuit है, वो circuit कैसा होगा, सेम होगा दोस्तों, तो अब मैंने जैसे इसकी पीडियॉप को मैंने open किया, जै सबसे पहले बात इस IC का नाम क्या है? SGM क्या एक कमपनी है जो इस IC को क्रियेट करती है, जो IC को बनाती है अब बनाने के बाद सबी मोबाइल फोन में, चाहाँ किसी भी कमपनी का मोबाइल फोन हो, वो IC उसको यूज़ करती है अब देखें, उस IC के बारे में, फीचर पहले समय लेजिए, पूरा डेटेल दिया हुआ है फीचर क्या है, इस IC के बारे में? मैं इस थोड़ा छोटा कर देता हूँ, और छोटा करने के बाद इसके जितने सारे फीचर है, वो मैं आपको समझाता हूँ सबसे पहली बात, दोस्तों, आपको वहाँ पर दिखाई दे रहा है, सब सब को सब चीज़े दे रहे हैं कि नहीं दिखाई दे रहे हैं कि लिए तरीकर से सबसे पहला फीचर क्या है? फीचर, फीचर के अंदर देखेंगे तो इसके अंदर IC के नाम SGM 372 अब जितने मोबाइल फोन होंगे, सब भी मोबाइल फोन होंगे, चाहे है, वोपो, वीव, एम, एम, इडियल, मेटेकनो, लाव, आकारवन, कुछी भी कंपनी को कोई भी फोन हो अगर सो मोबाइल फोन ने इस तरीके का IC का उपयोग किया गया है, यह IC यूज है, तो उसके समलें यह configuration दिया है, सबसे पहली बाद क्या है, यह IC क्या काम करती है, यह पूरा information पहली बाद तो यहाँ पर भी आ हुआ है, उसके बारे में जानकरी, इस तरीके से 10 लाइट को जला सकता है, पहली बाद, दूसरी बाद क्या integrated, 40-40 high volt current switching, बल्ले यहाँ पर कितना होगा, इंटीग्रेट जो होगा, IC जो काम करेगी, वो 40 volt high current तक को generate कर सकते हैं, दूसरा क्या होथा, इस IC को काम करने के लिए 2.7, 2.7 volt input से ले करके 5.5 voltage input voltage दिया जाएगा, इस IC का जरूरी नहीं है कि इस IC का दोस्तों आप mobile phone में इस्तेमाल करें, यह mobile phone के लाबा और भी बहुत सारी चीज़े आती है, भाई mobile phone में ही थोड़ी ना display मेलाई जल लाई है, बहुत चीज़ों जलती है, यहां तक कि तुम्हारा photo frame आता ना, जिसमें आप गर में photo लगाते हैं, उसमें भी तो light जलती है, बिना light यह कैसे दिखाई देगा, ऐसा तो है नहीं कि तुम उसमें CFL लगवाल होगे, तो अंदर से light लगाता है, बाहर mirror लगते हैं, बोर लगते हैं, उनमें भी इस्टेमाल किया जाता है, चोटे चोटे प्रोजेक्टर आते हैं बाहर लगे होते हैं जैसे आप मेटरेक्टर में जाते हैं वहां भी जलते हुए लाइट बैजना दिखाई देते हैं उनमें भी इसीडियों का इस्तिमाल किया जाता है तो 2.7 वोल्ट से लेकर 5.5 वोल्टेज देंगे तो यह 40 वोल्ट हाई वोल्ट को करनेट को जन्रेट कर सकता है दूसरी वार हाई सिसेंसी पी डबलू यम कन्वर्टर और लो टू मिली वोल्ट फीडबैक वोल्टेज 500 किलो पुल डाउन रजिस्टर येस की रिक्वार्मेंट जो जोगत परती कंट्रोल करने के लिए 2 किलोट से 60 किलो हर्स क कि पी आम फ्रिक्वंसी डिंबिंक फिरक नसी का मतलब होता है कि जैसे आब वीडियो देखते हो तो वीडियो देखते हैं समय उस समया पर हमारी जो मोबाईल पोन की जो लाइट होती है वो लाइट ऑन गcej जावार कम जादा जीसे कभी वीडियो आप देखते है तो अमको वोल्ट या अर्थिस वोल्ट LED प्रोटक्शन 1.1 किलोड शुर्चिंग इंटेग्रेटर सॉफ्ट स्टार्ट फंशन इंटेग्रेटर सॉफ्ट का मलब इजीली तरीके से फंशन स्टार्ट हो जाता है सट डाउन करेंट मलब करेंट कुछ तरीके से बंद हो जाता है सिंपल इंट स्माल स्लूशन मलब बहुत इजीली तरीके से स्माल स्लूशन दिया है लाइट जलाने के लिए अवेलवल इन ग्रीन अवेलवल इन ग्रीन का मतलब होता है खूब आसानी से मिल जाता है जितना चाओ ऐसे मिल जाएगा और आप माइनस 40 degree शेंगे temperature से लेके 85 degree temperature ते इसका operating temperature range है जो काम करता रहता है कितने temperature में रहेंगे तब भी आपका इसी काम करता रहेगा चलिए अब हम लोग दोस्तों बात कर रहे थे यह तो इसका यह हो गया अब बात करते हैं इस application का मतलब आप इसका स्टेमाल करते हैं कि सारी चीज़ लिगा हुआ application का मतलब यह है आप इसको LED backlight में स्टेमाल कर सकते हैं mobile phone में स्टेमाल करते हैं वो तो हम सीखी रहे हैं कामी कर रहे हैं उसी का handle device digital photo frame photo frame की दोगों में बात करा था वो digital जो photo frame आते हैं उसमें भी इसका use किया जाता है automatic navigation उसमें automatic navigation का मतलब होता जैसे alerts बने होते हैं कि ऐसे औरो मुड़े हैं या ऐसे और भी सारी चीज़ों होती है DRL होते हैं उनमें इन साच चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है तो यह पूरा इस IC के बारे में information दिया हुआ है अब देखिए यह IC दोखो काम कैसे करेगी IC के अंदर 6 पिन होती है कितने पिन होती है दोस्तों 6 पिन यह देखिए जब इसके अंदर 6 पिन होती है 6 पिन यह आपकी light IC है यह light IC 6 पिन जो voltage होते है उन voltage को क्या काम करती है convert करती है आभी तक हम लोग जैसे सीखते आए थे कि जैसे हम लोग एक इसको करने के लिए coil का इस्तेमाल करते है coil के माद देम से हम लोग इसको voltage देते थे voltage देने पर यहाँ पर switching होता था switching होने के बाद फिर हम लोग यहाँ पर डाइवर तो इसक्तेमाल करते थे capacitor यूज करते थे जिससे हम लोग यहाँ पर 3.7 voltage तो produce करते थे फिर यहाँ पर switching करते थे switching करने से voltage हमारे बढ़ जाते हैं बढ़ने की वजह से जो voltage होता है यहाँ पर 40 voltage हमारे 30-40-50 voltage है यहाँ पर generate होते हैं वो 50 hurts यहाँपर DC मेー convert होते हैं DC मेー convert होने के बाद आपके हाँपर display के अंधर तरह छोटे छोटे बलप लगे होते हैं उस बलप के माध्यम से वो आपकी light जयलती है उसके बार यहाँ पर कंट्रोलिंग करने के लिए PWM सर्किट जो हता है जिसको जोड़ा जाता है जिससे इसको यह light IC को यह convert करके बताता है बाई दुकर तुमको कितना voltage बनाना है कितना नहीं बनाना अब बंद कर दिना अब नहीं जलाना यह सारी चीजा जो है इसके अंदर ऐसा information दे तो दोस्तों मैंने आपको समझा दिया लेकिन यह जो मैंने समझाय रखा ना यह इसके अंदर बना भी है जो मैंने समझाया यह इसनने समझा भी रखा आप चाहो तो इसे समझ भी सकते हो देखिए कैसे ऐसा नहीं कि मैं हूँ तो ही आपको पता चलेगा इससे आपको सब कुछ पता चलेगा देखिए यहाँ पर देखिए पिन नमबर 1 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 पिन में किस पिन का क्या रोल है जैसे पिन नमबर 1 स्विचिंग, कन्वर्ट स्विचिंग नोट GND, Ground, FB, Output Feedback Control, Voltage Out V In यह सारी चीज का डिटेल देखिए हुआ कितना voltage इन दे सकते हो क्या आउट होगा साब चीज बार यह देखिए इसका पूरा सर्किट बना दिया है नोगों ने यह देखिए कैसे काम करेगा कैसे सर्किट काम करेगा पूरे इस चैपिन की जो डिटेल से उस चैपिन को कितना डिटेल से अच्छे सब जा रखा कि जब यहां से आप voltage देंगे तो capacitor voltage आएगा यह पिन नमद 6 पर voltage इन होगा यहां पर switching होगी switching होने के बाद यहां पर voltage AC frequency में रहते हैं आप 10 सीरी से ज़्यादा आप तू 10 सीरी 10 4 स्टेप में यह वीडियो यह voltage आउट होता है जिससे आपके भलब जलते हैं जिससे आपके डिस्प्ले में रोस नहीं आती है तो यह light जलने का इसके अंदर circuit दिया हुआ प्लस अगर आप और नीचे इसके जाकर detail में जाएंगे पूरा information दिया हुआ है one by one करके सारा information के बाद यह देखिए जैसे हम लोग CR-O में यूज़ करते हैं जो उसकी pulses चेक करते हैं वो दो को PWM की pulses तक दे रखी है जो आप लिशों में यूज़ कर सकते हैं CR-O में भी चेक कर सकते हैं यह उसका graph बना हुआ है कैसे voltage increase होगा यह efficiency क्या है यह सब चीज़ का पूरा इसके अंदर दिया हुआ है तो दोस्तों आपको इसके अंदर IC काम कैसे करें जो 6 pin की IC न जो 6 pin की दोस्तों जो IC ती जिसके अंदर switching हो रही थी जिसको आप लोगों ने आप ऊपर देखा था यह देखें यह आपने जो देखा था ना इसी तरीके से IC के अंदर से voltage कैसे बढ़ाया जा रहे हैं उस तक का बिल्कुल कितना base level तक का काम करेगा कैसे oscillation होगा कैसे voltage बढ़ेंगे PWM कैसे control होगा control होने के बाद कैसे यहां पर terminal पर switching होगी switching होने के बाद आपके voltage बढ़ जाएंगे यह साब चीज पूरा उसके अंदर का पूरा details logic circuit पूरा अंदर का create दिया होगा है किसके अंदर यह logic सकते हैं उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं और display में अंदर आने वाले इस तरीके से light IC के समझ्याओं को ठीक चाथ सकते हैं तो दोस्तों आपको समझ में आया कि नहीं समझ में आया आप इसको खुद देखें खुद करें थोड़ा सा समझें आपको बहुत अच्छे से clear होगा अब देखिए मैं इसी तरीके जैसे मैंने इस आईसी के बारे में बता है अब मैं आपको दूसरी और आइसी दिखाता हूँ जैसे अब आपने इस आईसी के देख लिया अब मैं उपर से किसी दूसरी आईसी को ले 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 लिया इस आईसी का भी configuration पूरा दिया हूआ है यह दोस्तों किसे काम करेगी इसका पूरा दिया हूए है यह इसी कितने को होगी है पूरा उसके अंदर का format दिया हुआ आगर आप इस बात को कहें तो इतनी तरीके के light आज़ी हमारे mobile phone में इस्तेमाल होती है या display के light को जलाने के लिए display light को कंट्रोल करने के लिए इतनी तरीके के packages इस्तेमाल होते हैं देखो mobile phone, portable media players GPS receiver इन सब चीजों में इसका इस्तेमाल गया जाता है कि देखें पूरा डेटेल दे रखा है यहां से कैसे वोल्टेज आएगा यह कोईल पर सप्लाई जाएगी कोईल के बाद आंगे जाएगा यहां पर सोटकी डैयोड लगा है जिसे तुम्हारा वोल्टेज यहां पर वोल्टेज इस टो होऊंगे वोल्टेज इस्टूर होने के बार एक लायट दो लायट तीन यह सै लायट एक यह से लायट चालेगा और यहां से आपकी supply जाएगी जिससे आपके display में क्या हो जाएगी light जलेगी यह 10 ohm का resistance है यहां से ground हो करके feedback पता चलेगा यहां से इसको minus supply मिलेगी और यहां से आपके plus के voltage जाएगे 14 से लेकर के 24 voltage जिससे आपके display के सारे बलब जलेगे यहां से निकलेगी रोसनी रोसनी से दिखाई देगा तुम्हारे display में चित्र फोतो तो इसी तरीके से सारे circuits को आप लोग समझ सकते हैं इस circuits को एक बार मैं समझा रहा हूँ ना इसका skin sort ले लेना skin sort लेने के बार जैसे मैंने पहले ही बताया था इसका भी skin sort लेना इसके sound लेने के बार अपने कॉंपी में draw करना draw करने के बार फिर समझना कि देशना तुमको कितना circuit अच्छे से समझने आएगा चलिए अब इसी तरीके से और दूसरी आईसी आती है मोबाइल फोन देने बहुत सारी देखोईए यह बॉल वाली light आईसी है अब इसके अंदर भी देखो feedback, select, ground, in, switching, enable, pwm इस तरीके तो वही सारी supply pin होती है लेकिन इसका बनने का structure चेंज हो गया जो structure उस तरीके सा था इसका structure क्या हो गया चेंज हो गया बॉल टाइप में आईसी हो गया लेकिन आप उसके लगा नहीं सकते लेकिन फिलाल हम लोग structure को यूज कर सकते है समझ सकते है भावनाओ को कि ऐसे इसमें दिया है ऐसे उसमें भी है आप लोग समझ सकते है सारी detail यह जैसे दोस्तों मैंने LED, light, driver, IC के बारे में बता है इसी तरीके से आपके mobile phone के नहीं जैसे OVP है OVP केंदे कितने तरीके के OVP आ रही है यह देखे कैसे OVP काम करेगा adapter से USB लिखा ना adapter से USB से जब 5 volt current होगे तो यहां से तुमारा out होगा और वो out होने के बार तब आगे जाएगा आउस के बार यहां पर देखिए OVP जीनेबल कैसे कंट्रोल होगा supply जाएगी की नहीं जाएगी यह सारी चीज के बारे में यहां पर दिया हुआ है अधिक और दिवाइडे सर्किट बना हुआ है दूसरा मैं OVP खोलता हूँ कितने तरीके के OVP दिये हुए कि देखो इसका डिजाइन ऐसा होता है OVP का कैसे काम करेगा यह OVP कैसे काम करेगा इन आउट कंट्रोल इस तरीके का OVP यह सर्किट यूज़ हो रहा है तो ऐसे आप मुबाइल फोन के जो भी सारी आईसी है कि कैसे काम करेगा यहां पर एसी एडप्टर यहां से क्या होगा, आउट होगा, आउट होने के बार यहां से कंट्रोलिंग कैसे होगा, सारी चीज के बारे में इसमें दिया है, ऐसे आपके mobile phone के अंदर जितने भी छोटे छोटे और भी बहुत सारे circuits हैं, जैसे power amplifier है, power amplifier का अगर बोले तो PFOIC, क्या बोलते हैं, PFOIC, PA, power amplifier, इस तरीके से जो हमारे mobile phone के अंदर इस्टेमाल हो रहे हैं, उसके अंदर इन से चुजों के बारे में पूरा एक एक करके information खुल जाता है, आप चाहो तो इसको खूल सकते हो, खुलने के बाद उसके details से उसके बारे में समझ सकते हो, इसके अंदर इतना इन लोगों ने दे रखा है, कि अगर आप इसको अच्छे से समझ लेंगे, तो मुझे लगता है, कि आपको mobile phone repair करना बहुत आसान हो जागा, देखिए, pin assignment, यह देखिए, यह तुमारी IC है, इस IC के अंदर क्या सारी RF pin, कौन से pin कैसे आ रही है, क्या connection है, उसका assignment है, साब चीज पूरा दिया हुआ है, कैसे काम करेगा, देखो, RF कैसे काम करेगा, कैसे working होगी, कैसे signal आपके निकलेंगे, TX, RX, कि साब चीज पूरा इसमें से details पूरा दे रखा है, तो आप इसको repeating करने के लिए, concept को समझने के लिए, कि हमारे mobile phone के अंदर, जो PFO IC ह इसमें के पूरा देटेल में, आप information ले सकते हैं, और इन सारी पिनों की सारी details, सारी information, वो तो दोस्त जब आप training लेने के लिए आते हो, सीखने के लिए आते हो, तो आपको सब चीजों के बारे में, step by step सब चीजों के बारे में, आपको समझा जाता है, ताकि हमारे पार जि यह तो सिर्फ वीडियो मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो लोग कुछ वीडियो के माध्यम से कुछ चीजों को सीख सकें, help ले सकें तो ऐसे mobile phone के अंदर जितने भी सारी IC हैं, सारी IC के बारे में step by step साथ चीज आपको totally आपको दिया हुआ है तो दोस्तो आज की वीडियो में मैंने आपको जो बताया है कि mobile phone के रहे जो IC की data seat होती है उस IC की data seat के बारे में information दोस्तों मैंने आपको बताया है और मैं कुछिस करता हूँ अपनी तरफ से कि जो भी हमारी बात है वो हम आपको अच्छे तरीके समझा सकें और आपको सारी सीच अच्छे से clear हो सके जो मैंने topic आपको बताया है वो एक एक करके आपको step by step आपको अच्छे से समझ में आ जाए और उसके माध्यम से आप mobile phone में आने वाले समझाओं को ठीक कर सकें तो दोस्तों वीडियो को ना लंबा करते हुए हम लोग आँगे वीडियो मिलेंगे और फिर एक नए topic उपस सीखेंगे और इसके आँगे tools के बारे में सीखेंगे यह दोस्तों बॉर्मियों के बारे महिके करके आपको step by step वीडियो इसलिए लिए लेकर गया हूँ जीरो हैं अगर वो भी चाहते हैं कि हम इस line में आकर के पूरा complete सीख लें तो फिर आकर के दोस्तों आप यहाँ पर आकर कर ट्रेनिंग ले सकते हैं सब फिजों के बारे में step by step आप सीख सकते हैं और यह जो ट्रेनिंग परता यह कानपूर में है कानपूर जो railway station है उसके just pass में कि आप आराम से आ सकते हैं सीख सकते हैं अगर आप mobile phone repairing के पूरी जानकारी लेना चाहते हैं ट्रेनिंग के बारे में information लेना चाहते हैं तो नीचे screen पर दे हुए number पर संपर कर सकते हैं इसमें से किसी number पर आप संपर कर सकते हैं और mobile phone repairing complete course को आप सीख सकते हैं तो दोस्तों आज ही वीडियो में बने रहने के लिए thank you